हारुफिक्स सैमसंग M31 स्क्रीन ओफ दूरिंग कॉल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी कातिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर इस इशू को फिक्स कर सकते हैं ठीक है तो यह मोबाइल का स्क्रीन है वह आपने बनी हो जाते हैं ठीक है तो उसके पीछे में क्या रिजन है और किस वज़े से इसा होते है आज के इस वीडियो पर हम जानेंगे और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक स्क्राइब wondered सेटिंग के वज़े से होते हैं और यहां पर दोस्तों सेंसर के लगा होते तो उसके सब्सक्राइब करते लागतेैं चाहरा और सब्सक्राइब के मुबाइल पर जा कि देखे तो सेटिंग मिल जागा जहां से अब बन या डिफिर ओन कर सकते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर जो सैमसिंग की दिवाइसे उसमें दोस्तों यह चीज़ आटमेटिक रहते हैं ठीक है इन बिल्ट यह फीचर आपके मुबाइल पर डाल दिया जा तो आप दोस्तो simply play store में जा सकते हैं play store में जाके दोस्तो आप एक application यहाँ पर search कीजिए तो यहाँ पर आपको search करना है proximity sensor का जो application है वो search करना है ठीक है तो proximity sensor दोस्तो यह वाल आप install कर सकते हैं ठीक है इंस्टॉल करने के बाद दोस्तो क्या करना है आपको यहाँ पर option मिलेगा screen on screen log screen off ठीक है तो आपको तीन option दिये जाएंगे तो आप यहाँ पर क्या कर सकते screen on वाला जो future है ठीक है service को enable करके screen on कर देना है तो उसके बाद दोस्तो screen आपका on ही रहेगा ठीक है तो यह चीज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं तो बस दोस्तो इसको solve करने के लिए आपको यह application इंस्टॉल करना है ठीक है लेकिन दोस्तो यहाँ पर आपको लगता है कि यह कोई problem नहीं है बस sensor के वज़ज़ से तो normal है तो आप दोस्तो इसको use नहीं करेंगे तब भी चलेंगे ठीक है तब भी चलेगा तो यहाँ पर दोस्तो सिंपल सा रिजाने उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसेने होगा तेंक्स फूर आचिंग